पावटा साहिब सिवल अस्पताल में महला रोग विशह शगी की तबादले को लेकर जनता में नाराजगी और रोश देखने को मिला, जिसको लेकर महलाओं ने नारे बाजी की, महलाओं ने सरकार से गुहार लगाई कि इस तो ये रोग विशह शगी डॉक्टर का तबादला ना किया जाए यहां ना किवल पावटा साहिब बलकी, शिलाई, रेणुका जी और नहान विदान सबाशेत्र की महलाएं भी इलाज करवाने के लिए पहुंचती हैं लेकिन यहां डॉक्टर का ट्रांसवर हुआ तो भारित संक्या में महलाओं को परिशानी उठानी है पर वहां कोई सुविदा नहीं है यहां कोई सुविदा नहीं है लेकिन ना तो एक्सले है ना एक्सले है ना एक्सले है यह तो ना हमन में जाना पड़ता है यहां पॉंटा में आना पड़ता है इसलिए में आज पॉंटा में आज करिम बारा सुक्यू बच्चे के डिली यहां पासकर यहां ग्रेव रूप सब आते हैं एडिजर फिर ट्राइवीड ऑस्टिकल में तो जा नहीं पाए दिए कोई लेडिज नहीं इसलिए इनकी रोग खाम यह नहीं ही पड़ी जाएं मार को बहुत सो बीदा है इनी टोप्रों के पास बीदा लेडिज आरख पी हैं इस शिलाई से कफोटल से बाउस रांचल से सबी लेडिज गरीब परिवारते भी हैं यहां पर सर के पास विधाले ने आती हैं अब रॉक्तर सुदी का तबादला हो रहा है बोल रहे हैं पांस दिन में तो यहां पर यहां पर यह कोई भी म सब्सक्राइब नहीं मिल पाईगी फिल्कुल भी तो हम सब सरकार सी रिक्वेस्ट है कि डॉक्तर सुदी का तबादला रोख दिया जाए और सभी गरीब परिवास यह नहीं कर पाईगी कि वो प्राइवेट पे जा सके सरकारी का मतलब होता ही कि हमें सरकारी वस्तिल में अग्टर सुदी मिल नहीं हम पाति लेके हैं कि हम फ्रैवेट में यह नहीं बॉक्टर उड़ा होता है raph मैं धी चापची इसाल बाबी देख की इकुलनोब कर अबने सुनक, at या रेव धरम जो होडा गेला है कि अच़ पाहिगा ढ़िए भी से लिए, ऑज है कि मैं भाराँ का अचन्ट में पाहिए, थी ना में गालत में, अचित रहा है टृक्शजज़ों प्रेम वर्मा की रिपोर्ट के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राम पेज हिमाचल.केस्ट्री